Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर फोर का लेक्चर नंबर नाइन, जो कि इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है। यस, ठीक है ना। opioid analgesics, तो सिंपल चैप्टर भी है, ज्यादा टफ नहीं है। एनाल्जेसिक्स पेन किलर जो दर्द को खत्म करेगा, और ओपियोइड यानी कि ये ओपियोइड, ओपियम जो पढ़ा है हम लोगों ने, हम लोग फार्माकोग्नोसी में काफी डिटेल में इसके बारे में पढ़ा था, है ना। ये क्या करते हैं, हमको नशा जैसे लेके आते हैं, जैसे कि मॉर्फिन वगैरह था अपने पास। <coughs> ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है। ठीक है, तो पहले हमको डेफिनेशन तो समझनी समझनी है। तो एनाल्जेसिक्स क्या होते हैं? Are drug that selectively relieves pain, जो खास करके सिर्फ दर्द को हटाएगा, रिलीव करेगा, by acting in the CNS. Centrally acting पढ़ रहे हैं तो सीएनएस, ठीक है ना। अच्छा, ओपियोइड को हम लोग नारकोटिक्स भी कहते हैं, और ऑन पेरिफेरल पेन मैकेनिज्म, है ना, या सीएनएस या पेरिफेरल पे काम करके हमारे दर्द को कम करते हैं विदाउट सिग्निफिकेंटली अल्टरिंग कॉन्शियसनेस। हमारा कॉन्शियसनेस यहां पर नॉर्मल रहता है, हटता नहीं है। लेकिन एनाल्जेसिक्स को हम लोग तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, can be divided into three categories. Opioid या नारकोटिक या मॉर्फिन लाइक एनाल्जेसिक्स। इसमें क्या होगा, दर्द भी कम हो जाएगा और इंसान सो भी जाता है, मतलब नशा हो जाता है उसको। Non opioid non narcotic aspirin like या एंटीपायरेटिक और एंटी इंफ्लेमेटरी एनाल्जेसिक, यहां पर क्या दर्द कम होगा लेकिन इंसान को नींद वगैरह नहीं आती है। तीसरा है एडजुवेंट एनाल्जेसिक, जैसे कि एंटी कन्वर्जेंट्स विद गाबापेंटिन और प्रीगाबैलिन, ठीक है ना। इसमें क्या एडजुवेंट जो साथ में दिए जाते हैं। तो हमारे पास आज टारगेट क्या है, opioid analgesic, ठीक है। तो यहां पर हमारे पास क्या है, मॉर्फिन लाइक कह लो, नारकोटिक्स कह लो या ओपियोइड कह लो। अब opioid एनाल्जेसिक की डेफिनेशन देख लें। Opium are dark brown resinous material, pharmacognosy में हम लोग पढ़ चुके हैं इसको, है ना। एक रेजिनियस मटेरियल होता है, डार्क ब्राउन कलर का होता है, जो कि हमें एक प्लांट होता है पॉपी, जो कि पेपेवर सोमनीफेरम से मिलता है, ठीक है, उसके कैप्सूल से। It contains two types of alkaloid, इसके पास दो टाइप के अल्कोलॉइड्स होते हैं, ठीक है। एक होते हैं फिनेंथ्रीन डेरिवेटिव और एक होते हैं बेंजो आइसोक्विनोलिन डेरिवेटिव। अब फिनेंथ्रीन में जो मॉर्फिन और कोडीन है, ये दोनों तो क्या हैं, एनाल्जेसिक होते हैं, बट थेबेन या थिबेन कह लो, ये नॉन एनाल्जेसिक है। और ये वाली कैटेगरी पेपावरीन और नास्कोपिन, ये भी क्या है, नॉन एनाल्जेसिक है, यानी कि पेन किलर नहीं होते। केवल दो कैटेगरी है, मॉर्फिन और कोडीन, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ता है, मॉर्फिन लाइक, ठीक है। बात समझ में आ रही है। आगे आते हैं, क्लासिफिकेशन तीन कैटेगरी में डाला गया, नेचुरल और ओपियम अल्कोलॉइड, सेमी सिंथेटिक और सिंथेटिक।
ठीक है, जिसमें तुम्हारे पास मॉर्फिन, कोडिन तो बड़ा कॉमन हो गया, और फलकोडिन का सिरप आते हैं अपने पास, बड़े कॉमन कॉमन से हैं। Then pethidine, fentanyl, methadone, ठीक है ना, ट्रामाडोल, ठीक है, ये बड़े कॉमन कॉमन से जो मार्केट में अवेलेबल है, आमतौर पे टकराने को मिल जाएंगी ये दवाइयां, उनके नाम मैंने यहाँ लिखे हैं, तो इनको याद करेंगे, ठीक है ना। आगे आते हैं, क्या बोल रहा है ये, तो क्लासिफिकेशन याद करने वाली चीज है, खुद से याद करोगे, तीन कैटेगरी, फिर सबके एक एक दो दो याद करते हो, जब तरीका मैं सब बताता हूं मैं। फार्माकोलॉजिकल एक्शन देखें जरा क्या है फार्माकोलॉजिकल एक्शन में। एनाल्जेसिया, ठीक है भाई, एनाल्जेसिया दर्द को तो, दर्द तो खत्म करता ही है। सेडेशन, सेडेशन भी देता है हमारी बॉडी में। सब्जेक्टिव इफेक्ट एंड यूफोरिया, कई बार सब्जेक्टिव इफेक्ट है ना, पागलपन सा आता है, ठीक है, यूफोरिया मतलब एकदम एक्साइटमेंट से आता है। रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, हमारा जो रेस्पिरेशन होता है डिप्रेस कर जाएगा। कफ सप्रेशन है ना, कोडीन, जो कोडीन सिरप आते हैं उससे हमारा कफ जो है वो सप्रेस हो जाता है, हमें खांसी नहीं आएगी। Temperature regulation, hypothalamic thermostatic centre is depressed, जो हमारा बॉडी यहाँ ब्रेन में पाया जाता है हाइपोथैलेमिक थर्मोस्टेटिक सेंटर जो टेम्परेचर कंट्रोल करता है वो डिप्रेस हो जाता है। Hypothermia occur in cold surrounding, अगर ठंडी जगह पर है तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर भी कोल्ड हो जाएगा और हमारी बॉडी ठंडी पड़ सकती है, तो हाइपोथर्मिया हो सकता है। Vasomotor centre, it is depressed at higher doses and contribute to the fall in BP, ठीक है ना, जब ये अगर डिप्रेस करेगा तो बीपी हमारा फॉल हो जाएगा, तो या फिर हम सीधा लिख सकते हैं इसको खाने की वजह से हमारा बीपी लो हो जाता है। न्यूरो एंडोक्राइनिक एक्शन, यानी कि एक तरह से न्यूरो और एंडोक्राइन, नर्व्स और endocrine. Follicular stimulating hormone, luteinizing hormone, adrenocorticotropic, trophic hormone level are lowered while prolactin and GH levels are raised. अब ये क्या है, ये सारे हार्मोन्स है जो तुम लोगों ने पढ़े होंगे ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में, तो इनमें कुछ का लेवल बढ़ जाता है, कुछ का लेवल गिर जाता है, ठीक है। The sex hormone and cortisol level are also lowered, ये वाले हार्मोन्स भी क्या होते हैं, लो हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। मॉर्फिन कॉजेज वैसोडाइलेशन, हमारी नसें फैल जाती हैं। Constipation is the prominent feature of morphine action, constipation हो जाएगा। तो मेन मेन इसमें कोई पांच छह तुम लोग याद कर सकते हो। डोज, अब डोज हमें याद करना पड़ेगा ही। मॉर्फिन की डोज कितनी है, टेन से फिफ्टी एम जी ओरल। अब जो बहुत ही कॉमन है मॉर्फिन, ये तो पूरा तुम्हें याद होना ही चाहिए, ठीक है ना, पूरी लाइन इसकी याद कर लोगे तो ज्यादा बेटर है, ठीक है। दस से पंद्रह एम जी I am या सबक्यूटेनियस, ठीक है ना। कोडीन ये भी एक इंपॉर्टेंट हो गया। Then fentanyl की याद कर लोगे, ठीक है, और ट्रेमाडोल की याद कर लोगे। पचास से सौ एम जी की टैबलेट आती है इसकी ज़्यादातर, ठीक है, और I am और आईवी के इन्फ्यूजन भी आते हैं। क्लियर है, ओके। तो डोज तो याद करने वाली चीज है, तुमको ही याद करनी पड़ेगी। Then indication, again कब कब, जब दर्द होगा। प्री एनेस्थेटिक मेडिकेशन में भी इस्तेमाल होता है। Balance anaesthesia and surgical analgesia, जो एनेस्थेसिया होता है, सर्जिकल एनाल्जेसिया होता है, उसको बैलेंस करने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। Relief of anxiety and apprehension, वही टेंशन वगैरह जो आ चुकी है उसमें हम रिलीफ के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक्यूट लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर या एक्यूट पल्मोनरी एडिमा, जो लंग्स में हमारा सूजन आ जाती है या वेंट्रिकल फेलियर है या हार्ट का, उसमें इस्तेमाल होता है। कफ और डायरिया में भी इसका इस्तेमाल होता है। यस, कफ एंड डायरिया में भी इसका इस्तेमाल होता है।
कॉन्ट्राइंडिकेशन में बात करें अगर, कब कब इसका इस्तेमाल से बचना चाहिए हमें, पेशेंट विद हाइपर सेंसिटिविटी, अब ये तो मैंने बताया था, सब में लिख सकते हो। एक्यूट ब्रोंकियल अस्थमा है किसी को, एम्फाइसेमा है या अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन है, लंग्स के ऊपर वाला जो पार्ट होता है यहाँ पर, ये अगर ऑब्स्ट्रक्ट हो रखा है तो उसका इस्तेमाल करना है। पेशेंट विद हेड इंजरी और इंक्रीज इंट्राक्रैनियल प्रेशर, जिसके दिमाग का प्रेशर अंदर का मतलब खोपड़ी के अंदर प्रेशर बढ़ जाता है, या जिसको हेड इंजरी हो चुकी है, हो रखी है। कन्वल्सिव डिसऑर्डर है जिसको कन्वर्जन के और कन्वर्जन आते हैं। सीवियर रीनल और हेपेटिक डिसफंक्शन, अगेन किडनी और लंग, उसका आ गया लिवर का आ गया। एक्यूट अल्सरेटिव कोलाइटिस, पेट के अंदर अल्सर हो रखे हैं। Not recommended in pregnancy और लेबर, प्रेगनेंसी और लेबर में इसको हम लोग रिकमेंड नहीं करते हैं। तो ये कॉमन कॉमन से हैं, हाइपर सेंसिटिविटी, प्रेगनेंसी, लेबर, जो इजीली याद कर सकते हो, मैंने कहा ना कॉमन कॉमन से वो याद कर लो, और बाद बाकी भूल जाते तो फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो पढ़ने का तरीका है, चीजें आसान करके पढ़ो या चीजों को टफ करके पढ़ो, और ये लेक्चर ही हमारा खत्म हो जाता है। तो ये चैप्टर नंबर 4 हमारे पास खत्म हो जाता है। थोड़ा सा लेंथी चैप्टर था, 8-9 टॉपिक थे इसके अंदर, सबको हमने सेपरेट सेपरेट करके पढ़ा है, एक ही के अंदर नहीं पढ़ा है, ठीक है। तो करना क्या है, अब क्लासिफिकेशन सबके पढ़ने पढ़नी है, रिवीजन करना ही करना है, बिना रिवीजन के काम बनेगा नहीं। अब फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री को साथ में लेके चलना, फिर बता रहा हूं मैं, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री को साथ में लेके चलना जहां जहां पे वो लिंकअप हो रखी है, ठीक है ना। बाद बाकी ये मेरा नंबर है, ये अपना ऐप है, ठीक है, और क्या करते रहना है, रिवीजन करते रहना है। All the best.